हेलो बच्चों, स्वागत है एक बार फिर से आपका इस कंपटीशन की दुनिया में। दोस्तों आज आप लोग करने वाले हैं Current Affairs के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। दोस्तों आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यूपीपी हो गया, एसएससी हो गया, जीडी हो गया, आर्मी हो गया, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर Current Affairs का क्वेश्चन फंसा तो गारंटी है क्वेश्चन यहीं से बनेंगे। आपके एग्जाम में जो मैं प्रश्न कराऊंगा वो आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना रहेगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि Current Affairs के क्वेश्चन आपको कैसे करने हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं 15 क्वेश्चन कराऊंगा। 15 क्वेश्चन कैसे रहेंगे, आपको 15 क्वेश्चन ऐसे दिए जाएंगे जिनकी व्याख्या यानी कि की पॉइंट के साथ में उस क्वेश्चन को कराया जाएगा। उसके बाद में प्लस में आपको 25 क्वेश्चन ऐसे दिए जाएंगे जो कि मैंने अगली वीडियो में करा दिया हूं और वो रिवीजन के तौर पर रहेगा। क्या बच्चों, रिवीजन के तौर पे मैं 25 क्वेश्चन कराऊंगा, जिससे क्या रहेगा कि आप लोगों को बहुत ही अच्छे से जो पुराना वाला है वो भी याद हो जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं ज़्यादा लेट न करते हुए। और अगर आप भी रोज़ का Current Affairs चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर लगाते हैं। चलिए पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर लग चुका है। इसका आंसर आप सब लोग कमेंट बॉक्स में छापेंगे। अगर आप नहीं छाप पाते हैं तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ वीडियो को देखेंगे और सुनेंगे। मेरी आवाज़ को आप लोग बहुत बहुत ही अच्छे से सुनेंगे, मैं उसका आंसर बताऊंगा। चलिए पहला प्रश्न पढ़ते हैं। पहला प्रश्न क्या कह रहा है? पहला प्रश्न कह रहा है, हाल ही में राष्ट्रीय आम दिवस कब मनाया गया है? राष्ट्रीय आम दिवस कब मनाया गया है? बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जो भी लोअर जैसे सीआरपीएफ का एग्जाम हो गया, आरपीएफ का हो गया, इन सब में ये सब प्रश्न बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं और इम्पॉर्टेंट भी है, तो आप लोग इसको करेंगे। पहला ऑप्शन है 20 जुलाई, 21 जुलाई या फिर 22 जुलाई या फिर इनमें से कोई नहीं। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आप लोग कमेंट करिए। चलिए नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, मैं बताता हूँ। आपको यहाँ पर 22 जुलाई दिख रहा होगा। तो बच्चों 22 जुलाई को राष्ट्रीय आम दिवस मनाया जाता है। जब बात करते हैं 22 जुलाई की तो बात कर लेते हैं कि 22 जुलाई को और कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो बच्चों आप कह सकते हैं विश्व, क्या बच्चों, विश्व मस्तिष्क दिवस मनाया जाता है। ठीक है, विश्व मस्तिष्क दिवस जो है मनाया जाता है। इसके बाद में 19 जुलाई को क्या मनाया जाता है? 19 जुलाई बच्चों 20 जुलाई, 20 जुलाई को क्या मनाया जाता है? तो विश्व शतरंज दिवस जो है मनाया जाता है। अभी मैंने आपको पहले ही बताया था 20 जुलाई को क्या मनाया जाता है, तो 20 जुलाई को क्या मनाया जाता है, तो आप कहेंगे विश्व शतरंज दिवस मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगाते हैं। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, मात्र 10 15 20 मिनट की वीडियो रहेगी, आप सब लोग देख लीजिएगा और इसके बाद में Current Affairs से आपका प्रश्न नहीं छूटेगा।
चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, हाल ही में किसे राज्य के मुख्यमंत्री ने, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्रामीण आवास न्याय योजना शुरू की है? हाल ही में किस, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्रामीण आवास न्याय योजना शुरू की है? पहला जो है बिहार, दूसरा राजस्थान, तीसरा छत्तीसगढ़, इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो बच्चों आप चले जाएंगे ऑप्शन नंबर सी की तरफ, क्या? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम छत्तीसगढ़ तक आ गए हैं तो जान लेते हैं छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है। तो बच्चों आप कहेंगे रायपुर। क्या? छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री अभी कौन है? तो आप कहेंगे भूपेश बघेल। राज्यपाल यहाँ के कौन है? तो विश्व भूषण सिंह। ठीक है, उप मुख्यमंत्री यहाँ के कौन बने हैं? तो टी एस सिंहदेव। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। जो की पॉइंट मैं बता रहा हूँ उसको आप सुनेंगे, इसमें थोड़ा सा लिखने में दिक्कत होती है तो आप जो है मेरी आवाज़ को बहुत ही बहुत ही ध्यान से सुनेंगे ताकि आपका वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है हाल ही में अमेरिकी इतिहास में शीर्ष नौसैनिक, नौसैनिक अधिकारी बनने वाली पहली महिला कौन है? कौन है? अमेरिकी इतिहास में शीर्ष नौसैनिक अधिकारी बनने वाली पहली महिला कौन है? तो पहला है मोक्ष राय, दूसरा है लिसा फ्रेंचेटी, तीसरा है दीक्षा डागर। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? वैसे लास्ट वाले का कोई मतलब नहीं रहता है, इनमें से कोई नहीं। वैसे इनमें से कोई नहीं, इसका कोई मतलब नहीं। तीसरे का आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे लिसा फ्रेंचेटी। ठीक है, चलिए अमेरिकी इतिहास में शीर्ष नौसैनिक अधिकारी बनने वाली पहली महिला कौन है? तो आप क्या बताएंगे? लिसा फ्रेंचेटी। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। ठीक है, चलिए इसके बाद में हम थोड़ा सा जान लेते हैं अमेरिका बारे-, अमेरिका के बारे में। भारत और अमेरिका ने, भारत और अमेरिका ने मादक पदार्थों की, क्या बच्चों, मादक पदार्थों की जो तस्करी होती है उसको रोकने के लिए एक जो है ऑपरेशन चलाया है। कौन सा है ऑपरेशन? चलिए आप सब लोग सुनिएगा, ऑपरेशन बॉर्डर स्कोड का। ठीक है, ऑप्शन ऑपरेशन बॉर्डर स्कोड का। ठीक है, ये ऑपरेशन चलाया है ताकि जो मादक पदार्थ हैं उनकी तस्करी रोका जा सके। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। एक बात और जान लेते हैं, ये अमेरिका जो है, अमेरिका की जो सेना है वो दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना बन चुकी है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर लगाते हैं। चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर लग चुका है, इसका आंसर आप सब लोग छापिए। क्या कह रहा है, हाल ही में आरबीआई ने किस राज्य में स्थित यूनाइटेड इंडिया को ऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? मतलब यूनाइटेड इंडिया को कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? महाराष्ट्र का है या फिर राजस्थान का या फिर उत्तर प्रदेश या फिर इनमें से कोई नहीं।
कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो आप कहेंगे उत्तर प्रदेश। क्या बच्चों? उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उत्तर प्रदेश के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अच्छा, उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? तो आप कहेंगे लखनऊ। लखनऊ कहाँ है, किस नदी के किनारे है? तो आप कहेंगे गोमती नदी के किनारे। अच्छा, मुख्यमंत्री को तो आप जानते ही होंगे, मुख्यमंत्री को तो आप जानते होंगे योगी आदित्यनाथ, ठीक है। राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल हैं, ठीक है। राजकीय पशु तो बारहसिंघा। पक्षी तो क्या कहेंगे आप? सारस क्रेन। क्या पक्षी क्या है? सारस क्रेन है। पुष्प के बाद, पुष्प की अगर बात करें तो पुष्प क्या है? तो बच्चों कमल नहीं कहेंगे, ठीक है। पुष्प क्या है? पलाश है। वृक्ष क्या है? अशोक है। आप मेरी आवाज़ को सुनिए, सिर्फ मेरी आवाज़ को सुनिए और स्क्रीन को देखते रहिए। मैं जो टिक लगाऊंगा उसको आप देखेंगे और मेरी आवाज़ को आप सुनेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर लग चुका है, इसका आंसर आप सब लोग दीजिए। हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहाँ जीएसटी भवन का उद्घाटन किया है? कहाँ जीएसटी भवन का उद्घाटन किया है? पहला ऑप्शन मुंबई, अगरतला, कोलकाता, इनमें से कोई नहीं। इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो आप क्या कहेंगे बच्चों? आप कहेंगे ऑप्शन नंबर बी सही है। क्या? ऑप्शन नंबर बी अगरतला इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर लगाते हैं, लीजिए। हाल ही में केविन, केविन कौन है? मिटनिक का निधन हुआ है, वे कौन थे? अच्छा, ये प्रश्न कह रहा है हाल ही में केविन मिटनिक का निधन हुआ है, वो कौन थे? तो आप क्या बताएंगे? एक हैकर थे, लेखक थे, अभिनेता थे, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो आप क्या बता देंगे? तो बच्चों आप कहेंगे ये कंप्यूटर के हैकर थे। क्या थे? कंप्यूटर के हैकर थे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? हाल ही में क्या कह रहा है बच्चों? अगला प्रश्न कह रहा है हाल ही में किसे एलआईसी का, देखिए बच्चों ये प्रश्न जो है मैं करा दिया हूँ आपको, एक बार पहले ही मैंने करा दिया था। मैंने बताया जो जो इंपॉर्टेंट है ये सब इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाएगा आपके एग्जाम में और मैं भी पूछूंगा जब तक आपको याद नहीं हो जाता। क्या कह रहा है प्रश्न? प्रश्न कह रहा है हाल ही में किसे एलआईसी का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया? क्या प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया? तो आप कहेंगे निवृत्ति को, या फिर सारिका भारद्वाज को, या फिर सतपाल भानु को। तो आप सीधे चलेंगे जाएंगे सतपाल भानु की तरफ। कौन? सतपाल भानु इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगाते हैं, लीजिए।
हाल ही में आर के सिंह ने कहाँ चौदहवीं स्वच्छ ऊर्जा मंत्र स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की है? क्या बच्चों कह रहा है? आर के सिंह ने कहाँ चौदहवीं स्वच्छ ऊर्जा मंत्र स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की है? पहला ऑप्शन गोवा, पहला ऑप्शन असम, दूसरा गोवा और तीसरा राजस्थान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे गोवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए गोवा तक अगर हम गए हैं तो जान लेते हैं गोवा की राजधानी क्या है। तो पणजी। देखिए ये छोटी छोटी बातें हैं, इनको जानना बहुत जरूरी है। गोवा की राजधानी क्या है? पणजी। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो आप कहेंगे प्रमोद सावंत हैं। राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल कौन है? श्रीधरन पिल्लई हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अच्छा, और कुछ जान लेते हैं इसके बारे में, थोड़ा सा ऊपर सरकाते हैं। ठीक है, अगर हम बात करते हैं यहाँ पर गोवा की, तो, तो बच्चों गोवा में अभी तिरपनवा, कौन सा तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव मनाया गया है। कहाँ पे? गोवा में तिरपनवा। यहाँ पर मैं लिख के थोड़ा सा कोशिश करता हूँ। तिरपनवा जो है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ मनाया गया है? गोवा में मनाया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन लगाते हैं स्क्रीन पर। अगला प्रश्न लग चुका है स्क्रीन पर। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय माइलोमा फाउंडेशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? माइलोमा फाउंडेशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? पहला राकेश पाल, अभिजीत शर्मा, तीसरा एस विंसेंट राजकुमार, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप कहेंगे एस विंसेंट राजकुमार। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? हाल ही में, हाल ही में नाग्या, नामग्या, नामग्या खंपा को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया? कौन बच्चों? नामग्या खंपा को, नामग्या खंपा को किस देश में अगला भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? यूएई या फिर सोमलिया, सोमालिया या फिर फ्रांस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या कहेंगे? सोमालिया में नियुक्त किया गया है। कहाँ पर? सोमालिया में नियुक्त किया गया है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये सब प्रश्न आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने की संभावना है, इसीलिए मैं प्रश्न को बहुत ही ज़्यादा छांट के लाता हूँ ताकि आपका एग्जाम अच्छे से क्लियर हो पाए। चलिए प्रश्न पढ़ते हैं। हाल ही में ब्रांड टेस्ट क्रिकेट के क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंद गेंदबाज कौन बने हैं? क्या कह रहा है प्रश्न को एक बार फिर से पढ़ते हैं। हाल ही में ब्रांड टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंदबाज कौन बने हैं? पहला है जेम्स एंडरसन, दूसरा है ट्रेविस हेड, तीसरा है स्टुअर्ट। कौन? स्टुअर्ट। तो आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर? स्टुअर्ट वार्ड, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बारह नंबर प्रश्न लगाते हैं आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एकल उपयोग प्लास्टिक को चरणबद्ध तरीके से बंद करने का निर्णय लिया है? पहला उड़ीसा, असम, महाराष्ट्र, इनमें से कोई नहीं। इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जो कि जो कि क्या किया है, एकल उपयोग प्लास्टिक को चरणबद्ध तरीके से बंद करने का निर्णय लिया है? तो आप क्या बताएंगे बच्चों? आप बताएंगे असम राज्य जो है ये निर्णय लिया है। ठीक है, असम की बात करते हैं तो असम की राजधानी क्या है? तो आप कहेंगे दिसपुर। मुख्यमंत्री कौन है? तो आप कहेंगे हेमंत, एक मिनट बच्चों, हाँ चलिए, मुख्यमंत्री कौन है? तो हेमंत बिस्व शर्मा। ठीक है, इसके बाद में राज्यपाल की बात करेंगे, राज्यपाल कौन है? तो गुलाब चंद कटारिया हैं। ठीक है, चलिए और इसके बारे में कुछ जानते हैं, इसके बारे में और थोड़ा सा जान लेते हैं। एक अभी अभियान शुरू शुरू किया गया है गोवा में, कहाँ पर? सॉरी सॉरी दोस्तों, असम में। असम में एक अभियान शुरू किया गया है, कौन सा? गजा कोथा। ठीक है, मानव और हाथियों के बीच जो संघर्ष होता है उसी को रोकने के लिए ये अभियान शुरू किया गया है। ठीक है, और एक अभियान शुरू किया गया है वहाँ की जब असम के जो मेधावी छात्र हैं, बारहवीं पास करने के बाद में जो मेधावी छात्र रहेंगे उनको क्या किया जाएगा, एक भैया स्कूटर दिया जाएगा। क्या? एक स्कूटर गिफ्ट किया जाएगा, असम सरकार की तरफ से दिया जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। लीजिए तेरह नंबर प्रश्न लग चुका है आपकी स्क्रीन पर। क्या कह रहा है, हाल ही में भारत और किस देश ने नवीकरण, क्या नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आप क्या बताएंगे इसका राइट आंसर? पहला जापान, दूसरा अमेरिका, तीसरा श्रीलंका, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा सही हो जाएगा? तो आप चले जाएंगे श्रीलंका की तरफ, श्रीलंका इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चौदह नंबर प्रश्न लगाते हैं। आप आवाज़ को सुनेंगे क्योंकि लिखने में इस पे प्रॉब्लम होती है, तो आप सिर्फ समझिए, ठीक है, आवाज़ को सुनिए और याद करिए। हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक लाख रुपए तक का ब्याज मुक्त फसल ऋण शुरू किया है? मतलब एक लाख रुपए तक का ब्याज मुक्त फसल ऋण, आप ऋण ले सकते हैं एक लाख रुपए तक और ब्याज मुक्त रहेगा। ठीक है, ये कौन सी सरकार ने किया है, मतलब कौन कौन से राज्य ने किया है? केरल ने, उड़ीसा ने, कर्नाटक ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या बताएंगे? आप बताएंगे उड़ीसा ने। कौन से राज्य ने बच्चों? उड़ीसा ने शुरू किया है। अच्छा, उड़ीसा तक पहुंचे हैं तो जान लेते हैं इसकी राजधानी क्या है, तो आप कहेंगे भुवनेश्वर है। क्या है इसकी राजधानी? तो आप कहेंगे भुवनेश्वर है। मुख्यमंत्री कौन है? तो नवीन पटनायक हैं। राज्यपाल कौन है? राज्यपाल कौन है बच्चों? चलिए राज्यपाल आप सब लोग बताएंगे, राज्यपाल आप सब लोग बताएंगे इसके। वैसे हम ये बत, ये बता दे रहे हैं लास्ट में क्या रहेगा, राज्यपाल में लाल रहेगा। आगे का आपको बताना है कि आगे कौन सा वर्ड रहेगा इनके नाम में, ठीक है। थोड़ा सा हिंट मैं दे रहा हूं, आगे आप सब लोग बताएंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। कमेंट करिएगा इसका, इसका आंसर आप सब लोग कमेंट करिएगा। लीजिए, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न आ चुका है और ये आज का अंतिम प्रश्न है। इस प्रश्न का आंसर आप सब लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है और इसके पहले वाला प्रश्न का भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए, हाल ही में आईसीसी विश्व कप 2023 के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? पहला ऑप्शन अजय कुमार, दूसरा रणवीर सिंह, तीसरा शाहरुख खान और चौथा इनमें से कोई नहीं। ये कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? आप सब लोग कमेंट बॉक्स में छाप देंगे कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा, ठीक है। अगर आपका आंसर सही रहता है तो आपका कमेंट जो है पिन किया जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। फटाफट से जो आपने कल किया था उसका सिर्फ आपको आंसर बताना है बस, और कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ आपको आंसर बताते हुए चले जाना है। चलिए, नॉर्थ चैनल को कौन सा बच्चों, नॉर्थ चैनल को पार करने वाला, इसका राइट आंसर आप सब लोग सेकंड नहीं लगाएंगे, सेकंड भी नहीं लगाएंगे, आप सब लोग इसका आंसर देंगे। नॉर्थ चैनल को पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने हैं? इससे आपका रिवीजन हो जाएगा। क्या? अंशुमन झिंगरन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में आरपीएफ का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो आप क्या बताएंगे? मनोज यादव को। किसको बच्चों? मनोज यादव को। इसकी व्याख्या नहीं करेंगे, आप सब लोग जानते हैं, मैंने कल कर दिया था इसकी व्याख्या, ठीक है। आज आप सब लोग इसका आंसर बताएंगे। ग्रामीण आवास न्याय योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो आप क्या बताएंगे? छत्तीसगढ़ में। क्या? छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट किस राज्य में खोली गई है, किस राज्य को मिली है? तो आप कहेंगे गुजरात को मिली है। वर्तमान में भारत के किस हाई कोर्ट में एकमात्र महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त की गई है? तो आप क्या बताएंगे? गुजरात की, गुजरात हाई कोर्ट है। और इसके बाद में अगला प्रश्न क्या है? लिखा है भारत सरकार के किस मंत्रालय ने जी जी ई एम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए बेस्ट एंगेजमेंट पुरस्कार जीता है? तो आप क्या बताएंगे बच्चों इसमें? एक मिनट बच्चों, चलिए ये प्रश्न क्या कह रहा है, भारत सरकार के किस मंत्रालय जी ई एम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए बेस्ट एंगेजमेंट पुरस्कार जीता है? तो आप इसका आंसर क्या बता देंगे बच्चों? कोयला मंत्रालय। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहुत ही तेजी से बताएंगे इसका answer. FIFA women world cup 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो आप क्या बताएंगे? मैंने आपको बताया था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड।
अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत सरकार द्वारा पशुधन क्षेत्र के विकास के लिए किस योजना की शुरुआत की गई है? किस योजना की शुरुआत की गई है? क्रेडिट गारंटी योजना की। क्या बच्चों? क्रेडिट गारंटी की योजना की जो है शुरुआत की गई है। अगला प्रश्न क्या आ गया है? हाल ही हाल ही में सिनेमेटोग्राफ संशोधन विधेयक को राज्यसभा में प्रस्तुत किया गया है। इसे पहली बार तो आप कहेंगे उन्नीस सौ बावन में। कब बच्चों? उन्नीस सौ बावन में। हाल ही में किसे एलआईसी का नया मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है मैनेजिंग डायरेक्टर? बच्चों मैनेजिंग डायरेक्टर आप कहेंगे सतपाल भानु को। ये प्रश्न तीन चार बार आ चुका है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सशक्त महिला ऋण योजना शुरू की है? किस राज्य के, किस राज्य के बच्चों? तो आप कहेंगे हिमाचल प्रदेश। क्या बच्चों? हिमाचल प्रदेश। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसे देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल, ये बच्चों तीन बार प्रश्न आ चुका है, इसमें गुजरात हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जीता है? किसने जीता है बच्चों? प्रश्न क्या कह रहा है बच्चों, एक बार फिर से पढ़ते हैं। हाल ही में किसने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जीता है? ये बच्चों प्रश्न तीन बार आ चुका है। कितनी बार? तीन बार आ चुका है। तो इसका राइट आंसर मोक्ष राय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में कौन सी राज्य सरकार दिसंबर 2023 तक जरूरतमंद परिवारों को मुफ्त चीनी उपलब्ध कराएगी? आपको मैंने बताया था दिल्ली है, तो दिल्ली वाले कराएंगे। आगे चलते हैं। हाल ही में किसने फीफा महिला विश्व कप 2023 के लिए टीवी अधिकार हासिल किए हैं? तो डीडी स्पोर्ट ने किया है। हाल ही में एशियन चैंपियनशिप दो, 2023 के शुभांकर बोमन का अनावरण कहाँ किया गया? कहाँ किया गया बच्चों? तो आप कहेंगे चेन्नई में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? चेन्नई में किया गया है। आगे, हाल ही में किसे भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है? तो आप कहेंगे रविंद्र वंशटू को। हाल ही में किस बैंक ने अमृत महोत्सव अमृत महोत्सव एफडी योजना शुरू की है? तो आप कहेंगे आईडीबीआई बैंक ने। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे रेलवे सुरक्षा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो आप इस प्रश्न का आंसर भी बताए थे राकेश पाल को। किसको बच्चों? राकेश पाल को। हाँ, राकेश पाल को आप आंसर बताए थे। ये तीन बार गलत हुआ था आपसे और तीनों बार मैंने बताया था, लेकिन इसका राइट आंसर क्या रहेगा? मनोज यादव। इसके पहले भी अभी आया था ये प्रश्न और बार बार ये गलत हो जाता है। क्या हो जाएगा बच्चों? यहाँ पर मनोज यादव इसका राइट आंसर रहेगा। कौन सा बच्चों? मनोज यादव। चलिए हाल ही में भारत और किस देश ने सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? किसने किए हैं बच्चों? तो आप कहेंगे जापान ने। जापान इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पांच क्वेश्चन और बचे हैं और ये क्वेश्चन, ये सीरीज आज की कंप्लीट हो जाएगी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ईवी सब्सिडी दावे के प्रसंस्करण के लिए पोर्टल शुरू किया है? तो किस राज्य के बच्चे? तो आप कहेंगे Uttar Pradesh. Electric vehicle subsidy जो है लॉन्च किया है। अगला प्रश्न क्या है? हाल ही में ओप्पो इंडिया ने कहाँ पहली पीपीपी आधारित अटल टिंकरिंग लैब स्थापित की है? टिंकरिंग लैब जो है स्थापित की है। तो इसका राइट आंसर क्या बताएंगे आप सब लोग? केरल बता देंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में भारत और किस देश ने सशस्त्र बलों के लिए हेलीकॉप्टर सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आप इसका राइट आंसर क्या बताएंगे? किसने किया है? अर्जेंटीना। ठीक है, चलिए अर्जेंटीना हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने खड़ग नदी बेसिन परियोजना को मंजूरी दी है? तो आप इसका राइट आंसर क्या बताएंगे? आप कहेंगे उड़ीसा। कहाँ है उड़ीसा भैया? ये उड़ीसा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। फिर से वही प्रश्न आ गया है घूम के। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नॉर्थ चैनल पार करने वाले तो अंशुमन झिंगरन, 18 साल 125 दिन। चलिए आज की सीरीज जो है ख़त्म होती है। आज की सीरीज जो है ख़त्म होती है। और बच्चों वीडियो कैसी लगी है आप सब लोग कमेंट के माध्यम से बताएंगे वीडियो हमको कैसी लगी है। अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। ऐसी ही Current Affairs की वीडियो लगातार रोज़ मिलती रहेगी आपको, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद।